नमस्ते बच्चों, Cardiac cycle मेरा टॉपिक है आज का। Cardiac cycle की डेफिनेशन जो कि गिवन है एनसीईआरटी के according, that's like the sequential event in the heart which is cyclically repeated. Sequential event यानी जो इवेंट्स हैं उनका एक पर्टिकुलर सीक्वेंस है, वो एक पर्टिकुलर सीक्वेंस में होगी और साइक्लिकली रिपीट होगी। हर बार एक साइकिल बनेगा और उसके बाद में same sequence of event repeat होगा। ये मतलब है Cardiac cycle का। तो बिगनिंग जो होती है वो इसकी बिगनिंग होती है डायस्टोल कंडीशन से। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं ये डायस्टोल क्या होता है, सिस्टोल क्या होता है। सिस्टोल जो होता है इसका मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन। हार्ट में हम लोगों को पता है, ह्यूमन हार्ट की अगर मैं बात करूँ तो इसमें फोर चैम्बर्स होते हैं। अगर उन फोर चैम्बर्स में कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है या किसी एक चैम्बर में भी अगर कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है तो हम लोग उस, उसके लिए कंडीशन यूज़ करते हैं, उसके लिए कहते हैं हम लोग सिस्टोल। ठीक है, अगर रिलैक्सेशन हो रहा है तो उसको हम लोग कहेंगे डायस्टोल। तो डायस्टोल मतलब हो गया रिलैक्सेशन। इसको हम लोग एक बैलून से समझ सकते हैं कि अगर आप एक बैलून है उसके अंदर वाटर डालते हैं, पानी अगर भरते हैं या हवा भरते हैं तो बैलून अपनी रिलैक्स स्टेट में होता है, वो अपनी डायस्टोल कंडीशन में होता है। बट उसी बैलून से अगर आप पानी बाहर निकालेंगे या फिर हवा बाहर निकालेंगे तो वो अपनी कॉन्ट्रैक्शन स्टेट में होता है, वो अपनी सिस्टोल कंडीशन में होता है। ठीक है, आ गई होगी आप लोगों को बात समझ में। तो सबसे पहले जो Cardiac cycle की जो सबसे पहले फर्स्ट इवेंट होती है वो होती है जॉइंट डायस्टोल। जॉइंट डायस्टोल इसका मतलब ये है कि दोनों ही, दोनों ही मतलब atria and ventricles both are, both are in relax state. दोनों के दोनों बिल्कुल रिलैक्स स्टेट में है। रिलैक्स स्टेट मैंने अभी बताया, जैसे बैलून है, अगर आप उसके अंदर कुछ चीज़ फिल कर रहे हैं, हवा या पानी, तो वो अपनी रिलैक्स स्टेट में है, यानी उसके अंदर आप कोई फ्लूइड भर सकते हैं। तो सिमिलरली इसमें भी ऐसे ही है। हार्ट में हम लोगों को पता है बेसिकली there are four chambers. एक सिंपल अगर मैं पिक्चर बनाती हूँ तो इस तरह से ये पिक्चर है, like this is, there are four chambers, two on the right side and the two on the left side. This is right ventricle, upper side right atrium, left atrium and the left ventricle. Semilunar valve यहाँ प्रेजेंट होते हैं, जैसे यहाँ से ये पल्मोनरी आर्टरी निकलती है और यहाँ से aorta. This is aorta, this is pulmonary artery जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है लंग्स तक, from heart to lungs. Right atrium में ओपनिंग होती है वेना केवा की, जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर आती है फ्रॉम the body tissue, और लेफ्ट एट्रियम में ओपनिंग होती है पल्मोनरी वेन की। तो ये कंडीशन ऐसी है जिसमें सिर्फ दो वॉल्व ओपन है और दो वॉल्व जो होते हैं वो क्लोज होते हैं। जॉइंट डायस्टोल जो कंडीशन है उसके अंदर राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड फ्लो हो रहा होता है, बट यहाँ के ये जो वॉल्व होते हैं ये क्लोज होते हैं। So I can say here in this condition like the tricuspid, this valve is a tricuspid and this valve is a bicuspid. So tricuspid and bicuspid, I am writing here TC and BC. So tricuspid and bicuspid valves are open, whereas in this condition another valves like semilunar valves are closed. ठीक है, तो जो लोअर है, जो एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल्व होते हैं वो क्लोज होते हैं, और जबकि अपर वॉल्व जो है, जो ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड वॉल्व है वो ओपन होते हैं। ये रिलैक्सेशन स्टेट है जिसमें कि ब्लड एट्रियम में आ रहा है और एट्रियम से फिर वो जा रहा है वेंट्रिकल में। यहाँ से ब्लड आ रहा है वेना केवा के थ्रू राइट एट्रियम में, पल्मोनरी वेन के थ्रू लेफ्ट एट्रियम में, and then it is going from right atrium to right ventricle and from the left atrium to the left ventricle. ये हो गई हमारी फर्स्ट इवेंट। ठीक है, नेक्स्ट इवेंट में क्या होगा, there will be generation of the action potential. Action potential जो है, जो एस ए एन है, साइनो एट्रियल नोड, ये मैंने हम मेरे लास्ट वीडियो के अंदर पूरे अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर आपको नहीं पता है तो please go through my that video. तो sinoatrial node will generate, will generate an action potential, और उस एक्शन पोटेंशियल की वजह से स्टूडेंट्स क्या होता है, उस एक्शन पोटेंशियल की वजह से ये एट्रियम जो होते हैं ये बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, यानी हम लोग उसको कहेंगे एट्रिया सिस्टोल। ठीक है, एट्रिया सिस्टोल, ये सिस्टोलिक कंडीशन में चले जाएँगे, यानी ये कॉन्ट्रैक्ट होंगे। अब जब ये कॉन्ट्रैक्ट होंगे तो उससे क्या हो सकता है, यहाँ पे ये कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, ये कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, इसके कॉन्ट्रैक्शन की वजह से जो लोअर साइड है वहाँ पे ब्लड फ्लो बढ़ जाएगा। और ब्लड फ्लो कितना बढ़ जाता है इन वेंट्रिकल्स, by thirty percent. Thirty percent तक जो ब्लड फ्लो है वो वहाँ पे बढ़ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास में क्या होगा, ये जो एक्शन पोटेंशियल है स्टूडेंट, ये एक्शन पोटेंशियल ऐसे एन ने जो जनरेट किया था वो आगे पहुंचेगा वेंट्रिकल्स तक और वेंट्रिकल्स होंगे contract. Now the ventricles will contract, और जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होंगे यानी वेंट्रिकल्स सिस्टोलिक कंडीशन में आएंगे तो एट्रियम जो होंगे, बेसिकली जो एट्रिया होंगे, एट्रिया प्लूरल हम लोग कहते हैं और एट्रियम सिंगुलर कहते हैं, तो एट्रिया जो होंगे वो डायस्टोलिक कंडीशन में आ जाएंगे। तो हमारे पास में सबसे पहले जॉइंट डायस्टोल था, उसके बाद में एट्रिया सिस्टोलिक कंडीशन आई जहाँ पे कि एट्रिया जो थे वो कॉन्ट्रैक्ट हो गए। अब हमारे पास में वेंट्रिकुलर सिस्टोल है और वेंट्रिकुलर सिस्टोल के साथ साथ एट्रिया जो है वो डायस्टोलिक कंडीशन में आ रहे हैं, यानी वो रिलैक्सेशन स्टेट में आ गए हैं। ठीक है, आ गई होगी आप लोगों को बात समझ में। यहाँ वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट हो गए हैं। अब जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होंगे, आप देखिए जैसे ये चैम्बर है, ठीक है, ये वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होंगे यानी कहीं ना कहीं इनका जो प्रेशर होगा वो बढ़ जाएगा, इन वेंट्रिकल्स का प्रेशर जो होगा बढ़ जाएगा और इस प्रेशर के इंक्रीज़ होने की वजह से जो अपर वॉल्व होंगे ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वो क्लोज हो जाएंगे। फाइन, तो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन की वजह से, वेंट्रिकल सिस्टोल कंडीशन की वजह से प्रेशर इंक्रीज़ होगा और प्रेशर इंक्रीज़ होने की वजह से tricuspid and bicuspid valve are closed, they would be close. तो ये क्लोज हो जाएंगे पूरी तरह से। ठीक है, अब आप देखिए कि ये पूरी तरह से एक क्लोज चैम्बर हो गया, इसके अंदर यहीं यहीं पे ब्लड भरा हुआ है, यहाँ से भी इसका दरवाज़ा बंद है और यहाँ से भी इसका दरवाज़ा बंद है। ये दरवाज़ा ऊपर वाला इसलिए बंद है ताकि बैकवर्ड फ्लो नहीं हो जाए ब्लड का, क्योंकि एट्रियम से वेंट्रिकल में ब्लड आता है, वेंट्रिकल से एट्रियम में नहीं जाता। तो ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड वॉल्व क्लोज हो गए ताकि बैकवर्ड फ्लो ना हो। बट इस ब्लड को तो कहीं ना कहीं बाहर निकलना है, तो ये इंटरनली क्या करेगा, फर्दर प्रेशर इंक्रीज करेगा, तो फर्दर प्रेशर will increase. और जब फर्दर प्रेशर इंक्रीज होगा तो इसका रिजल्टेंट ये होगा कि जो सेमी ल्यूनर वॉल्व होंगे वो ओपन हो जाएंगे, the semilunar valves will open.
और सेमी ल्यूनर वॉल्व ओपन होते ही नीचे ब्लड फ्लो स्टार्ट हो जाएगा। नीचे मतलब जो लोअर हमारे ब्लड वेसल्स हैं वहाँ पे ब्लड फ्लो स्टार्ट हो जाएगा। अपर साइड पे बंद हो गए, लोअर साइड पे ओपन हो गए, अयोटा में ब्लड फ्लो होगा और इसी तरह से पल्मोनरी वेन में। ठीक है, तो अब जो ब्लड फ्लो हो रहा है वो हो रहा है वेंट्रिकल से ब्लड वेसल्स में। ऊपर वाले वॉल्व जो है वो पूरी तरह से क्लोज्ड हो गए हैं। ठीक है, नेक्स्ट जब ब्लड फ्लो हो गया है तो इनसाइड जो प्रेशर था वो कहीं ना कहीं यहाँ पे कम हो गया, क्योंकि ब्लड का ही तो प्रेशर है अंदर की साइड में, वो बाहर निकल रहा है, तो प्रेशर क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा। और प्रेशर जब डिक्रीज हो, हो गया तो ventricles now will come into the relax state. Ventricles will come into relaxed state, और रिलैक्स स्टेट में वो आ गए हैं, यानी अब कंडीशन आ गई है वेंट्रिकल्स की डायस्टोलिक। अब वेंट्रिकल डायस्टोलिक कंडीशन में आ गए हैं, यानी एट्रियल तो पहले ही आ चुके थे और अब वेंट्रिकल भी डायस्टोल कंडीशन में आ गए हैं। Then further क्या होगा, then there will be decrease in pressure. जो यहाँ प्रेशर इंक्रीज हो गया था वो प्रेशर यहाँ पे क्या होगा, डिक्रीज होगा, the pressure will decrease. और अगर प्रेशर डिक्रीज हो रहा है तो ये जो वॉल्व है सेमिल्यूनर वॉल्व जो ओपन हो गए थे अब क्या हो जाएंगे, क्लोज हो जाएंगे, क्योंकि ब्लड फ्लो हो चुका है तो सेमिल्यूनर वॉल्व जो है वो क्लोज हो जाएंगे। Then the semilunar valve close. ठीक है, इसके अगर मैं पिक्चर बनाती हूँ तो कुछ इस तरह से बनेगी। ये फोर चैम्बर्स हो गए, अपर चैम्बर्स ऑलरेडी क्लोज्ड है और लोअर चैम्बर्स भी क्लोज हो गए। प्रेशर डिक्रीज, प्रेशर डिक्रीज होने से सेमिल्यूनर वॉल्व जो है वो क्लोज हो गए। ठीक है, आगे आपको बात समझ में। ये यहाँ पे सेमिल्यूनर वॉल्व ओपन हो रहे हैं। Now further क्या होगा, और प्रेशर डिक्रीज होगा, there will be more pressure decreases. और जब और ज़्यादा प्रेशर डिक्रीज होगा तो अपर जो वॉल्व है वो ओपन हो जाएंगे। यहाँ सेमिल्यूनर वॉल्व क्लोज हो रहे थे, बट यहाँ क्या होगा, यहाँ पे tricuspid and bicuspid valve will open. ठीक है, सेमिल्यूनर वॉल्व क्लोज हो गए प्रेशर डिक्रीज होने से, और ज़्यादा अगर प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा तो tricuspid and bicuspid valve open हो जाएंगे। जहाँ इंक्रीज हो रहा था तो वॉल्व क्लोज हो रहे थे, यहाँ पे डिक्रीज हो गया है तो वॉल्व ओपन हो गए हैं, ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड। ठीक है, तो अब अगर हम लोग कंडीशन देखते हैं और अब अगर मैं इसका पिक्चर बनाती हूँ then then picture would be like this कि वही फोर चैम्बर्स हैं, फोर चैम्बर्स में यहाँ एट्रियम है, ये वेंट्रिकल्स हो गए, ये लेफ्ट साइड हो गया, ये राइट साइड हो गया, and tricuspid bicuspid valves are open, the blood is flowing from atrium to ventricle, again atrium to ventricle, blood from the vena cava, also from the pulmonary vein, and these valves are closed. So now you can see this condition is basically same to the first condition. ये बिल्कुल फर्स्ट कंडीशन आ गई है हमारे पास में, जो फर्स्ट इवेंट थी हमारे पास में एग्जैक्ट वही इवेंट आ गई है जो कि थी जॉइंट डायस्टोल। पहले जॉइंट डायस्टोल हुआ, सेकंड में हमारे पास में एट्रियल सिस्टोल हुआ, थर्ड हमारे पास में वेंट्रिकल सिस्टोल हुआ और एट्रियल डायस्टोलिक कंडीशन में चले गए। फोर्थ हमारे पास में डायस्टोल हुआ वेंट्रिकल का और then last में दोनों के दोनों डायस्टोलिक कंडीशन में आ गए। तो this is complete cardiac cycle.